नमस्कार, आप देख रहे हैं जनभावना टाइम्स, आपके साथ मैं हूं अंकिता। पंजाब के चौतरफा विकास में प्रदेश की आम आदमी पार्टी की सरकार पुरजोर कोशिशों में जुटी हुई है। चाहे वो मोहल्ला क्लिनिक हो, स्कूल कॉलेज हो, रेत का मामला हो, नए नए उद्योगों के स्थापित करने का मामला हो या फिर खेल से जुड़ा मामला ही क्यों ना हो, हर क्षेत्र में विकास और नए आयामों को लेकर पंजाब सरकार कोशिशों में जुटी हुई है। हॉकी की नर्सरी माने जाने वाले पंजाब के खेल मंत्री गुरमीत सिंह मीत हेयर ने अपने सरकारी आवास पर भारतीय हॉकी टीम के खिलाड़ियों का सम्मान करते हुए कहा, मुख्यमंत्री भगवंत मान जल्द ही ओलंपिक पदक विजेता हॉकी खिलाड़ियों को दर्जा एक की नौकरी के नियुक्ति पत्र सौंपेंगे। मीत हेयर ने कहा कि भगवंत मान के नेतृत्व वाली आप सरकार पंजाब को खेलों में अग्रणी बनाने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ेगी और पंजाब इस खेल में देश का नेतृत्व करेगा। कैबिनेट मंत्री ने राज्य में हॉकी खेल को और प्रफुल्लित करने के लिए खिलाड़ियों से सुझाव मांगे। हॉकी खेल के बुनियादी ढांचे को और मजबूत करने और प्रदेश में हॉकी लीग शुरू करने के संबंध में विचार विमर्श किया गया। उन्होंने कहा कि पंजाब के लिए गर्व की बात है कि टीम में कप्तान समेत राज्य के 10 खिलाड़ी हैं। उन्होंने खिलाड़ियों को इस साल होने वाले एशियाई खेल और अगले साल होने वाले पेरिस ओलंपिक खेल के लिए शुभकामनाएं भी दी हैं। वर्ल्ड कप में नतीजे आशा के अनुरूप न आने पर उन्होंने खिलाड़ियों को हिम्मत न हारने की सलाह देते हुए कहा कि जीत हार खेल का हिस्सा है, हार से मायूस होने की जरूरत नहीं है। भारतीय हॉकी टीम के कप्तान हरमनप्रीत सिंह ने खेल मंत्री को भरोसा दिलाया है कि आने वाले मुकाबलों में देश और प्रदेश का नाम रोशन करने और अपना प्रदर्शन और अधिक बेहतर करने के लिए जी तोड़ मेहनत करेंगे। इस मौके पर खेल मंत्री ने हॉकी के कई खिलाड़ियों को सम्मानित किया। हॉकी खिलाड़ियों ने खेल मंत्री को अपने ऑटोग्राफ वाली टी शर्ट और हॉकी स्टिक भी भेंट की। इस पर आपकी क्या राय है जरूर बताइए। देश और दुनिया की तमाम खबरों को विस्तार से जानने के लिए आप हमारी वेबसाइट www.thejbt.com को लॉग इन कर सकते हैं। जुड़े रहिए जनभावना टाइम्स के साथ। नमस्कार।